नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए चार तरह के नमक पारे की रेसिपी को लाई हूँ। आपने नमक पारे तो कई बार बनाए होंगे, पर इस तरह से नई डिजाइनदार आप नमक पारे घर पर बना पाएंगे, क्योंकि होली का समय आ रहा है तो सब लोग बढ़िया बढ़िया रेसिपी घर पर बना रहे हैं। तो इन रेसिपी को आपको ट्राई करना तो बनता है, क्योंकि ये नमक पारे इतने ज़्यादा सुंदर एकदम फूल लग रहे हैं। आप जब इन्हें बनाएंगे ना तो आपको इन्हें तोड़ के खाने का मन नहीं करेगा, लगेगा कि मैं इन्हें सजा कर रख लूँ, क्योंकि इतने सुंदर और बढ़िया बन के तैयार होते हैं। तो चलिए बिना देर किए हम शुरू करते हैं। के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे दो कप मैदा ले ली है। अगर आप मैदा पूरे इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो एक कप गेहूं का आटा, एक कप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से। और अब हमें घी का इस्तेमाल करना है तो मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप घी लिया है। घी को मैंने पिघला कर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह रिफाइंड या डालडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें जो मोम हमने लगाया है ना, तो इसे हमें हाथों से अच्छे से रगड़ के मल लेना है, क्योंकि जब हम इसे हाथों से इस तरह से अच्छे से रगड़ रगड़ कर मल लेंगे तो मैदा के एक एक रेसे में ये मोम जाएगा और हमारी जो मठरी है ना बहुत ही अच्छी बनेगी। इस तरह से इसका लड्डू बांध के देखेंगे और लड्डू बन रहा है तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है। पानी ना ठंडा है ना गर्म है, जैसा हम लोग इस समय सीजन में पीते हैं पानी वैसा ही है। और बस पानी से ही इसका एक टाइट डो लगाकर तैयार करेंगे। इसका डो हमें सॉफ्ट नहीं लगाना है, टाइट लगाना है। बस इस बात का ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इसमें ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा मेहनत करने की। और देखें डो हमारा बनके तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, डो को ना हल्का सा चिकना करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद हम इससे नमक पारे बनाना शुरू करेंगे। तो जैसे मैंने बताया है कि आज हम चार डिजाइन में नमक पारे बनाएंगे, तो एक बार हम आटा को फिर से मल लेंगे। और यहाँ पे एक कटोरी ले ली है और इसमें हम एक चम्मच मैदा डालेंगे। इसका एक गाढ़ा घोल बना के तैयार कर लेंगे। घोल को बहुत पतला ना रखें। और इस तरह से गाढ़ा घोल जब बन जाएगा तो हम उसे साइड रख देंगे। अब जैसे रोटी हम बनाते हैं ठीक उसी तरह से बड़े साइज की एक लोई ले लेंगे और इसे पतला बेल लेंगे। अब देखें ये रोटी बहुत ही बढ़िया बड़े साइज की बनके तैयार हो गई है। इसके हम चारों तरफ के किनारे कट कर देते हैं। अगर आप किनारे कट नहीं करना चाहते हैं तो ऐसे भी इसे बना सकते हैं, पर थोड़ा सा अगर किनारे कट कर लेंगे तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी जो डिज़ाइन हम बनाएंगे। तो इस तरह से इसकी पतली पतली लेयर हम काट लेते हैं।
और अब हमने देखें इसकी सारी पतली पतली लेयर काट ली है। तो चार चार या पांच लेयर आप इस तरह से अलग-अलग ले लीजिए और इन तीनों लेयर को एक साथ जोड़ दीजिए इस तरह से, मतलब थोड़ा सा दबा दीजिए मैदा को तीनों को लेके। और फिर जैसे हम चोटी गोते हैं ना, ठीक उसी तरह से हमें गोनी है। तो इसका एक ब्रेसलेट बनके तैयार होगा जे कि जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। और इतनी पतली पतली लेयरदार हम इसे बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा, एकदम कुरकुरा सा। और इस बेल्ट को हम जो ब्रेसलेट है ना, इसको जोड़ देंगे थोड़े से मैदे के घोल से और उंगलियों से इस तरह से दबा देंगे। दबाने से ये अच्छे से एकदम उभरेगा। अब हम दूसरी डिज़ाइन बना लेते हैं। तो इसके लिए भी एक बड़े साइज की लोई लेंगे और अब हमें इसे भी अच्छे से बेल लेना है। इसको भी मैंने बड़े साइज का बेल कर तैयार कर लिया है। और यहाँ पे मैंने एक डिब्बे का ढक्कन लिया है। ढक्कन बहुत ज़्यादा छोटे साइज़ का नहीं लेना है, आप देख रहे होंगे वीडियो में। और इसकी मैंने इस तरह से तीन साइज की ये पूड़ी सी बना के तैयार कर ली हैं। इन्हें हम बीच से इस तरह से कट कर देंगे और इस तरह से जब ये कट हो जाएंगी, ये देखें, तो इससे हम फूल बनाना शुरू करेंगे। अगर आपको लगे कि मतलब थोड़ा सा अगर तिरछा तिरछा है लोई हमारी, तो बेलन की सहायता से एकदम गोल गोल कर लीजिए। और अब हम इसे मैदा की सहायता से चिपका देंगे। थोड़ा सा इसमें मैदा का घोल लगाते जाएंगे और एक एक करके इन्हें रखते जाएंगे। और जितने पीस हमने काटे हैं एक साथ रख देंगे ताकि इनकी पत्तियां बहुत ही अच्छी बने। अब चाकू के पीछे वाले हिस्से से इसे दबा देंगे। इसे काटना नहीं है, सिर्फ इसे दबाना है इस तरीके से। और ऊपर की सहायता से इसे फोल्ड कर देंगे। इससे इजी बिल्कुल कुछ भी नहीं है। दो उंगलियों की सहायता से इस तरह से रोल को घुमाकर अच्छे से चिपका देंगे और बस इन्हें बीच से कट कर देंगे और इनकी पत्तियां इस तरह से खिला देंगे। और देखिए फूल हमारा परफेक्ट सा बनके तैयार हो गया है और मेहनत नहीं लगती है, एक साथ ये दो दो फूल बन जाते हैं। अब हमने क्या किया है, एक फिर से लोई ले ली है और इसे भी हम बेल लेते हैं। बेलने के बाद मेरे पास ये कुकीज कटर है छोटे साइज का, तो मैं इससे गोला काट लूँगी। आप कोई भी ढक्कन की सहायता से इस तरह से गोले काट कर तैयार कर सकते हैं।
और जब ये गोले तैयार हो जाएंगे तब हम इन्हें बेलन से थोड़ा सा एक सा कर देंगे, या फिर थोड़ा छोटा है तो थोड़ा बड़ा साइज़ का कर देंगे। और इसमें भी इस तरह से कट लगा देंगे। इन कट को हमें पूरी तरह अंदर से नहीं लगाना है, सिर्फ बाहर की तरफ से लगाना है। अंदर से ये डिज़ाइन जुड़ी हुई रहेगी। अब इसे हाथ में लेके इसकी पत्तियां को दोनों को ऐसे दबा देंगे तो ये फूल बनके तैयार होगा, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। और इस तरह से बस उंगलियों की सहायता से दबाते जाएंगे तो इसमें एक अच्छी सी डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगी। और इस तरह से मैंने तीनों फूल तैयार कर लिए हैं और इसके ऊपर मैंने काली मिर्च लगाई है। आप काली मिर्च को थोड़ा सा मैदा में मतलब कर मैदा का घोल लगा के इसके ऊपर लगा के चिपका दीजिए। अब मैंने एक लोई फिर से बेल कर तैयार की है और इसमें मुझे पूरे में कट लगाना है पतली पतली, इस तरह से। वीडियो में आप देख रहे होंगे इस तरह से मैं कट लगा रही हूँ, पर ये कट अंदर की तरफ नहीं रहेंगे, सिर्फ बाहर बाहर से ही रहेंगे। सारे कट हमने बाहर बाहर की तरफ से लगा दिए हैं। बहुत ही अच्छी ये रेसिपी है, इससे बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बनेगी। मैदा का अंदर घोल लगाएंगे और एक एक करके इन्हें इस तरह अंदर की तरह दबाते जाएंगे उंगलियों की सहायता से। और देखें चक्री जैसी एक अच्छी सी डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगी, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर दिखने वाली है इस तरीके से। और इसे हम बीच में अच्छे से दबा देंगे। मैदा का घोल लगा दीजिए और फिर काली मिर्च को इस तरह से लगा दीजिए। अब देखें हमारी चारों डिज़ाइन एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो गई हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल को गरम करने रख दिया है। फूल बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, लग रहे हैं कि एकदम जैसे हम लोग पूजा के लिए फूल रख लेते हैं थाली में, ठीक उसी तरह से। लेकिन ये खाने वाले फूल हैं और जब हल्का गरम तेल होगा तभी हम इन्हें डालेंगे, बहुत ज़्यादा गरम तेल में इन्हें नहीं डालेंगे ताकि ये अच्छे से सिक पाएँ। तो हल्का तेल गरम करिए और फिर धीमी आंच में इन्हें तल लीजिए। इन्हें ज़्यादा हमें अलट पलट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक दो बार आप कर दीजिए और सिकने दीजिए धीमी आंच में, और ना इनकी काली मिर्च निकलेगी और परफेक्ट ये सिक के तैयार होंगे। एक एक पत्ती अच्छे से सिकी हुई रहेगी। तो इस नए तरह के नमक पारे की रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है, तो आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आप सबको ज़रूर पसंद आने वाली है, क्योंकि इतने ज़्यादा सुंदर ये नमक पारे बने हैं। इससे पहले अगर आपने इस तरह से नमक पारे नहीं बनाए हैं तो अब बनाइए, क्योंकि होली आने ही वाली है।
और इन्हें मैंने निकाल कर एक प्लेट में रख लिया है। बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। अब बाकी के डिज़ाइन भी हम इसी तरह से तल लेते हैं। तो सबसे पहले जो ब्रेसलेट हमने बनाए थे वो डाल देंगे। याद रखिएगा, सारी चीज़ों को हमें धीमी आंच में बढ़िया से क्रिस्पी होने तक तलना है। और अब जो हमने गोल चक्री जैसी डिज़ाइन बनाई थी वो भी डाल देते हैं और जो फूल बनाए थे वो भी डाल देते हैं। अब मैंने क्या किया है कि सारे एक साथ ही डाल दिए हैं जितने कढ़ाई में आ जाएं। और जब ये अंदर से देखे सिक जाएंगे तो तैर के ऊपर की तरफ आएंगे। वाह, कितने सुंदर ये फूल लग रहे हैं, एकदम परफेक्ट बने हैं। इस रेसिपी को ट्राई तो करना बनता है। अब मैंने फूल को निकाल लिया है इस तरह से। तो नमक पारे हमारे बनके तैयार हो गए हैं। चारों डिज़ाइनें बहुत ही सुंदर लग रही हैं। आप किसी भी तरह इन्हें बना सकते हैं। और इन फूल को मैं पास से दिखा रही हूँ कितने बढ़िया बने हैं। एक एक पत्ती, एक एक डिज़ाइन उभर के आ रही है। एकदम क्रिस्पी हैं ये और ब्रेसलेट भी बहुत ही अच्छा बना है। अब मैं इसे तोड़ के दिखा देती हूँ कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी और बढ़िया हमारे नमक पारे बन के तैयार हुए हैं। इन्हें हम तोड़ रहे हैं तो।